होली की भांग कुछ ऐसा असर करेगी मैंने ज़िंदगी में भी नहीं सोचा था। आज पहली बार मेरे हाथों में भांग है और पहली बार मैं भांग पिलाने वाली हूँ अपने ही घर पर। अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मार रही हूँ। डर तो बहुत लग रहा था लेकिन मज़ा बहुत आने वाला था, इसकी मुझे गारंटी थी, इसीलिए मैंने भांग मंगाई थी। ये भांग चार हज़ार की पड़ी थी मुझे, लेकिन मुझे इस बारी भांग पीने का बहुत ज़्यादा मन था। खैर हमने होली तो सेलिब्रेट नहीं करी, लेकिन घर पे पकवान अच्छे बनाए थे क्योंकि हमारे साथ बहुत बड़ी टीम रहती है जिनके लिए ये सब बना था। भांग बनाने में इतना टाइम लगता है ये तो मुझे पता ही नहीं था। अच्छे से अच्छी तरह हमें इसको घोलना पड़ता है, अदरवाइज भांग नीचे ही बैठ जाती है। जैसे कि आप देख रहे हो भांग बन गई थी, मैंने रूह अफ़ज़ा भी उसमें ऐड कर दिया था और चीनी भी ऐड कर दी थी, बट उसमें से स्मेल इतनी गंदी आ रही थी कि पूछो मत। तो मैंने सोचा कि मैं तो नहीं पीने वाली हूँ, लेकिन मैं दूसरों को तो पिला ही सकती हूँ। वेल यहाँ पर सिर्फ दो लोगों को नहीं पता था कि ये क्या है, जैसे कि रोहित। रोहित को नहीं पता था ये क्या बन रहा है, लेकिन उसको आइडिया था कुछ तो गड़बड़ है। वेल वो भांग पी रहा था और सोच रहा था इसके अंदर क्या है, क्योंकि मैं कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करती रहती हूँ खाने के साथ और इनको खिलाती रहती हूँ, लेकिन उसको सच में पसंद नहीं आई थी। तो मैंने ये भांग आधी गिलास उसके भाई को दे दी थी और उसके भाई ने देखो कैसे एक बारी में पी ली, लेकिन उसको भी टेस्ट बहुत गंदा लगा। फिर बारी आई पुनीत की। पुनीत को तो सबसे पहले पता था कि इसके अंदर भांग है, क्योंकि इस भांग को लाना ही पुनीत के सर पर था। तो पुनीत को तो बहुत ही ज़्यादा पीने की लगी हुई थी, तो पुनीत ने एक गिलास नहीं कम से भी कम छः गिलास यहाँ पर भांग पी थी और एक ही बारी में। सच में पुनीत को भांग बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए वो बार बार मुझसे मांगे ही जा रहा था कि मुझे भांग दो भांग दो। लेकिन बोला जाता है भांग के कुछ सेकंड्स के बाद आपको ऐसा असर होता है कि आप कुछ देखने लायक नहीं रहते। या तो आप हंसते हो तो हंसते ही रह जाते हो, रोते हो तो रोते ही रह जाते हो। यहाँ पर क्या होने वाला था इस चीज़ को देखने के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी। वेल भांग पुनीत ने तो दो ग्लास पी ली थी मेरे सामने, पीठ पीछे बहुत पी थी ये मुझे पता चला। लेकिन फिर बारी आई सैंडी की। सैंडी पता नहीं आज क्यों मना कर रहा था भांग पीने के लिए, लेकिन मैंने उसको ज़बरदस्ती भांग पिला दी और उसने कम से भी कम चार गिलास भांग पी ली मेरे ही सामने। यहाँ पर गुची और ब्राउनी भी भांग पीने के चक्कर में थे, लेकिन मैंने उनको एक भी भांग का सिप नहीं लेने दिया। भाई अगर इन दोनों को कुछ हो जाता तो फिर मेरा क्या होता, इसीलिए मैंने उन दोनों को नहीं पीने दिया। अंदर जाके देखा तो रोहित की हालत हो चुकी थी ख़राब, या फिर वो एक्टिंग कर रहा था, ये मुझे समझ नहीं आया। लेकिन जैसे ही मैं और अंदर गई, यहाँ पर इन दोनों की हालत हो रही थी ख़राब। एक तो हंस रहा था तो हंसते ही चला जा रहा था और एक रो रहा था तो रोते ही चला जा रहा था। और मुझे समझ ही नहीं आ रहा था इनके साथ हो क्या रहा है, या तो ये एक्टिंग कर रहे थे या फिर ये ड्रामा कर रहे थे, दोनों एक ही चीज़ है बाय the way. लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। ये लोग प्यार में बिल्कुल पागल हो चुके थे, ऐसा लग रहा था किसी लड़की ने इनको धोखा दे दिया इसलिए ऐसे पड़े हुए थे। गाइज आपने भी कभी भांग पी है क्या? मुझे कमेंट से बताना अपना एक्सपीरियंस। मेरे को भी एक ना एक दिन पीनी है भांग, क्योंकि मेरा मन है अगर मैं हंस रही हूँ तो मैं हंसती ही चली जाऊँ। बोला जाता है भांग पीने के बाद प्यास भी बहुत लगती है। अब ये तो पता नहीं क्या हुआ, क्योंकि रात के आठ बजे थे और एट थर्टी में सो जाती हूँ, तो इसके बाद क्या क्या यहाँ पर हुआ मुझे नहीं पता। रिकॉर्ड कर चुके थे ये लोग, यहाँ पर होली खेले जा रहे थे फालतू में। अब पता नहीं ये भांग का नशा था या फिर इन्होंने दारू पी थी। आपको क्या लगता है कमेंट से बताना। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Bye bye, love you all.